रेवाडी की कोसली में एक युवती से दुशकर्म करने का मामला सामने आया है जानकारी के मताबिक पीडिता जिस वक्त अपने घर जा रही थी उसी दौरान एक युवक ने उसे लिफ्ट आफर कर दी अजनबी पर भरोसा कर युवती कार में बैठ गई जिसके बाद आरोपी कार को एक कुए के पास ले गया जहां उसे वार्दात को अंजाम दिया पुलिस ने पीडिता की शिकायत पर आरोपी युवक पर धारा 376 और 366 के तहट केस दर्ज कर लिया है बता दे आरोपी का नाम हितेश है जिसने 18 जुलाई को वारदात को अंजाम दिया था कारोली गाउं में रहने वाले आरोपी की तलाश में पुलिस ने दविश देनी शुरू कर दी है और पीडित युवती का मेडिकल फरिक्षन करा कर पुलिस अग्रेम जाच में जुट कई है जल्द ही आरोपी को गिरफतार कर नियायले में पेश करने का दावा किया जा रहा है देवारी से महिंद्र भारती पंजाब के स्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद